फोर्स ने नई Gurkha का टीजर जारी कर दिया है और इसे जल्द ही भारत में लॉन्च कर दिया जाएगा। टीजर में नई सोर्स Gurkha का डिजाइन के बारे में काफ़ी डिटेल्स मिलती है। कंपनी इस नए मॉडल को तीन डोर और पाँच डोर वर्जन में पेश करेगी। 2024 फोर्स भारत में एसयूवी सेगमेंट अब काफ़ी बड़ा हो चुका है और आने वाले समय में आपको कई और मॉडल देखने को मिल सकते हैं। जहां तक बात Off Road SUV सेगमेंट की करें तो Mahindra Thar और मारुति Jimny काफ़ी लोकप्रिय गाड़ियां पहले से ही बाजार में मौजूद है। अब ऐसे में इन दोनों गाड़ियों को कड़ी टक्कर देने के लिए सोर्स भी अपनी Gurkha का नया अवतार जल्द लॉन्च करने जा रही है। हाल ही में कंपनी ने इसका एक नया टीजर जारी किया है। इस टीजर में नई सोर्स Gurkha का डिजाइन के बारे में काफ़ी डिटेल्स मिलती है। कंपनी इस नए मॉडल को तीन डोर और पाँच डोर वर्जन में पेश करेगी। इसमें चार एक्स चार की खूबी तो जरूर मिलेगी ही, साथ ही इसके डिजाइन में इस बार काफ़ी बड़े बदलाव देखने को मिल सकते हैं। इसमें चार डब्ल्यू डी के लिए आगे की तरफ नॉब दिया जा सकता है। इसके फ्रंट में नयापन मिलेगा, यहाँ लेड हेडलैम्प्स मिलेंगे। इसके अलावा नया बोनट और बम्पर भी दिया जाएगा। साइड और रियर प्रोफाइल में भी नएपन की पूरी उम्मीद है। इंजन और पावर। Gurkha पाँच डोर में दो दशमलव छह लीटर्स डीजल इंजन मिलेगा जो कि इक्यानवे बीएचपी की पावर और 250 एनएम का टॉर्क पैदा करता है। यह पाँच स्पीड गियर बॉक्स से लैस होगा। यह वही इंजन है जो तीन डोर वर्जन को पावर देता है, लेकिन इस इंजन को इस बार ट्यून किया जा सकता है। इसके अलावा नए मॉडल में 18 inch diamond cut alloy wheels देखने को मिल सकते हैं। Force Gurkha पाँच डोर में दो आठ सौ पच्चीस एम एम व्हील बेस हो सकता है। ग्राहकों को है बेसब्री से इंतजार। सोर्स Gurkha काफ़ी पॉपुलर एसयूवी है और काफ़ी लंबे समय से यह बाजार में खूब पसंद की जा रही है। इंजन से लेकर बिल्ड क्वालिटी सब कुछ काफ़ी दमदार है। इस समय बाजार में मौजूदा Mahindra Thar और मारुति Jimny ही ग्राहकों के पास ऑप्शन के तौर पर है। लेकिन अगर Gurkha पाँच डोर धमाकेदार अंदाज में आती है तो Thar और Jimny की बिक्री पर असर पड़ सकता है।